नमस्कार दोस्तों, हम अनेकों यात्राएँ करते हैं हमारे जीवन में और वो जो यात्राएँ हैं हम भूल जाते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो उन यात्राओं को संजोकर रखते हैं अपनी लेखनी के द्वारा। वे अपनी यात्रा को खुद तो प्रकट करते ही हैं, यात्राओं को वर्णन खुद तो प्रकट करते ही हैं, साथ ही साथ दूसरों को भी रोचक तरीके से अपनी यात्रा के विषय में बताते हैं। तो दोस्तों, आज हम ऐसे ही भाव प्रकट करने वाले एक पाठ, एक संस्मरण की चर्चा यहाँ करेंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ राहुल सांकृत्यायन जी के द्वारा लिखित हिंदी का पाठ लासा की ओर जो यात्रा संस्मरण है। जी हाँ, हम शुरुआत करते हैं राहुल सांकृत्यायन जी के परिचय से। बात करेंगे हम राहुल सांकृत्यायन जी के जन्म से संबंधित। राहुल सांकृत्यायन का जो जन्म है वो सन अठारह सौ तिरानवे में उनके ननिहाल गांव पंदखा, जिला आजमगढ़, उत्तर प्रदेश में हुआ। उनका पैतृक गांव जो था वो था कनेला। उनका मूल नाम केदार पांडे था और उनकी शिक्षा काशी, आगरा, लाहौर आदि जगहों पर हुई। सन 1930 में उन्होंने श्रीलंका जाकर बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। तब से उनका नाम राहुल सांकृत्यायन हो गया। बात करते हैं उनसे आगे, उनका जीवन कैसे गुजरा। राहुल जी अनेकों भाषाओं के जानकार थे, जिनमें पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, तिब्बती, चीनी, जापानी, रूसी आदि अनेक भाषाएँ थी। क्योंकि वो घुमक्कड़ी व्यक्ति थे, वो घूमना पसंद करते थे, तो जिस भी स्थान पर गए, जहाँ भी गए, वहाँ की भाषा को उन्होंने अंगीकार किया, स्वीकार किया और सीखना प्रारंभ किया। बढ़ते हैं, बात करते हैं उनके बारे में और। तो उन्हें महापंडित कहा जाता है, क्योंकि जो अनेकों भाषाओं के जानकार होंगे तो उन्हें महापंडित कहा जा सकता है। इसीलिए उपन्यास, कहानी, आत्मकथा, यात्रा वृत्त, जीवनी, आलोचना, शोध, अनेक विधाओं में साहित्य सृजन किया है उन्होंने। इतना ही नहीं, उन्होंने अनेक ग्रंथों का हिंदी में अनुवाद भी किया है। चलते हैं और उनके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। मेरी जीवन यात्रा, ये उनकी रचनाओं के बारे में हम बात कर रहे हैं। मेरी जीवन यात्रा, इसके छह भाग हैं। दर्शन दिग्दर्शन, 22वीं सदी, वोल्गा से गंगा, भागो नहीं दुनिया को बदलो, दिमागी गुलामी, इसी प्रकार घुमक्कड़ शास्त्र उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। साहित्य के अलावा दर्शन, राजनीति, धर्म, इतिहास, विज्ञान आदि विभिन्न विषयों पर राहुल जी द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या लगभग 150, यानी 150 पुस्तकों की रचना उन्होंने लगभग की है। राहुल जी ने बहुत बहुत सी लुप्त प्राय सामग्री का उद्धार कर अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य किया है। बहुत सी ऐसी सामग्री जो लुप्त हो गई थी, खत्म होने के कगार पर थी, तो उसको वापस पुनः जीवित किया है अपनी लेखनी के द्वारा। तो यात्रा वृत्त लेखन में राहुल जी का स्थान अन्यतम है, यानी ऐसा कोई और नहीं है जो राहुल जी के जैसा यात्रा वृत्तांत लिख सके। ऐसे ही उन्होंने घुमक्कड़ी का शास्त्र रचा, उससे होने वाले लाभों और उद्देश्यों से हमें अवगत कराया, यानी घुमक्कड़ी शास्त्र से हमें क्या-क्या लाभ होते हैं इससे हमें परिचित कराया। और उन्होंने कहा कि मंजिल के स्थान पर यात्रा को ही घुमक्कड़ का उद्देश्य बताए, यानी मंजिल इतनी रोचक नहीं होती है जितना रोचक रास्ता या यात्रा होती है। घुमक्कड़ी से मनोरंजन, ज्ञानवर्धन और अज्ञात स्थानों की जानकारी के साथ-साथ भाषा एवं संस्कृति का भी आदान प्रदान होता है, क्योंकि जब हम घूमते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, तो विभिन्न स्थानों के लोगों की, वहाँ की संस्कृति की, वहाँ के रीति रिवाज की, वहाँ से वहाँ के रहन सहन की जानकारी हमें प्राप्त होती है। बढ़ते हैं आगे, चर्चा करते हैं राहुल जी के बारे में। राहुल जी ने विभिन्न स्थानों के भौगोलिक वर्णन के अतिरिक्त वहां के जनजीवन की झांकी भी प्रस्तुत की है, अर्थात वहां का वातावरण, वहां का भौगोलिक दिग्दर्शन, वहां के लोग कैसे रीति रिवाज, कैसे वहां की परंपराएं हैं, उनका भी वर्णन राहुल जी ने किया है। तो आइए शुरुआत करते हैं, इस पाठ में क्या है इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। संकलित अंश राहुल जी की ये जो प्रथम तिब्बत यात्रा है उससे लिया गया है। उन्होंने सन 1920-30 में, यानी आजादी के पहले की बात है, ये आजादी से पहले की घटना है। तो सन 1920-30 में नेपाल के रास्ते से उन्होंने ये यात्रा की थी और उस समय भारतीयों को तिब्बत यात्रा की अनुमति नहीं थी, यानी भारतीय लोग तिब्बत की यात्रा नहीं कर सकते थे। इसलिए उन्होंने ये यात्रा एक छद्म वेश में, एक भिखमंगे के छद्म वेश में की थी, यानी एक भिखारी का वेश धारण किया और फिर उन्होंने ये यात्रा की थी। तो इसमें तिब्बत की राजधानी लासा की ओर जाने वाले जो दुर्गम, बड़ी मुश्किल से जहां जाया जा सकता है, ऐसे दुर्गम रास्तों का वर्णन किया है और बहुत ही रोचक शैली में इन्होंने किया है। इस यात्रा वृत्तांत से हमें उस समय के तिब्बती समाज के बारे में भी जानकारी मिलती है। तो आइए शुरुआत करते हैं लासा की ओर।